एक बहुत उपयोगी जानकारी देने वाला हूं। देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं 118 दिन के लिए। लगभग चार महीने की समय अवधि रहेगी। 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच यह चार महीने की समय अवधि अचानक से सात राशि वाले लड़के लड़कियों की शादी का रिश्ता पक्का करवा सकती है। देखिए प्रिय दर्शकों, किसी भी लड़का या लड़की के विवाह करवाने की, शादी करवाने की जिम्मेदारी देवगुरु बृहस्पति के पास ही होती है और देवगुरु बृहस्पति जब जब किसी विशेष राशि को प्रभावित करेगा, उस समय अवधि में उस राशि वाले लड़के लड़कियों की शादी का रिश्ता पक्का होने का अवश्य योग बन जाता है। ऐसे में 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच की जो समय अवधि रहेगी 118 दिन के अंतर्गत इन सात राशि वाले लड़के लड़कियों का अचानक से शादी का रिश्ता पक्का हो सकता है। तो जिन सात राशियों का मैं अभी आपको नाम बताने वाला हूं, इन सात राशि वाले लड़के लड़कियों की शादी विवाह के योग्य उम्र हो गई है, बार बार प्रयास किया जा रहा है और बात नहीं बन रही हो, तो इस चार महीने की समय अवधि में आपको अधिक से अधिक प्रयास करना है, शादी के लिए बात आगे बढ़ानी है। जिन सात राशियों का मैं अभी नाम बताऊंगा, इन सात राशि वाले लड़के लड़कियों का 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच की समय अवधि में अचानक से शादी का रिश्ता पक्का हो सकता है। तो ये सात कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनको देवगुरु बृहस्पति विशेष रूप से प्रभावित करेंगे? जानकारी देने से पूर्व बता दूं, जो लोग पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और विशेषतः मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा पाना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब कहां कैसे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन से चमत्कारी उपाय कर सकते हैं, ऐसी शास्त्र सम्मत जानकारियां हमेशा पाने के लिए आज ही जरूर सब्सक्राइब करिएगा हमारा JYOTISH GURU JI YouTube channel. Subscribe करना बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। कोई भी मेरा नया वीडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, आप आसानी से मेरे वीडियो देख सकते हैं, हमेशा आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, विषय पर चलते हैं। सात ऐसी कौन सी राशियां हैं जिनका अचानक से शादी का रिश्ता पक्का हो सकता है 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच। इसमें सबसे पहली भाग्यशाली राशि बनती है मेष राशि मेष राशि वाले लड़के लड़कियों के विगत काफी समय से यदि निरंतर विवाह होने में, शादी होने में समस्याएं चल रही है तो 9 अक्टूबर से 4 फरवरी 2025 के बीच आपको ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना है। यह समय आपकी बात बना सकता है। एक विशेष बात, यह जो राशि आपको देखनी है ये कुंडली की जो चंद्र राशि है उसके अकॉर्डिंग जानना है, यानी कुंडली के अकॉर्डिंग जो आपकी राशि बनती है उससे आपको यह जानना है, यानी राशि वही लेनी है जो आपकी जन्म कुंडली में बनती है। और जिन लोगों की जन्म कुंडली नहीं बनी हुई है तो उनका जो बोलता हुआ नाम है उससे जो राशि बनती है उसी से जानेंगे। और एक विशेष बात, यदि जन्म कुंडली के अंतर्गत मैरिज हाउस यानी विवाह का स्थान बहुत ज्यादा पीड़ित अवस्था में हो तो किसी योग्य ज्योतिषी को अपनी कुंडली दिखा करके उसका उपाय जरूर कर लें। नहीं तो बहुत बार फिर यह कहने सुनने में आता है कि सर आपने हमारी राशि का नाम बताया था लेकिन हमारी बात नहीं बनी, क्योंकि जो गोचर में अभी वर्तमान में स्थिति चलेगी देवगुरु बृहस्पति बृहस्पति की, उसके अकॉर्डिंग मैं जानकारी दे रहा हूं। लेकिन इससे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है कुंडली में जो विवाह स्थान है वह कहीं बहुत ज्यादा पीड़ित अवस्था में हो तो उससे संबंधित उपाय करने की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है शीघ्र विवाह करवाने के लिए, जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का करवाने के लिए। तो पहली राशि बनी जैसे मेष राशि और दूसरी राशि बनती है वृषभ राशि। यदि वृषभ राशि वालों के भी विगत काफी समय से शादी होने में, विवाह होने में बाधा बनी हुई है तो इस चार महीने की समय अवधि में ज्यादा से ज्यादा प्रयास करें, आपकी बात बन सकती है, शादी का रिश्ता पक्का हो सकता है। तीसरी भाग्यशाली राशि बनती है सिंह राशि। सिंह राशि वालों के भी विगत काफी समय से यदि विवाह होने में अड़चने चल रही है तो इस चार महीने की समय अवधि में ज्यादा से ज्यादा प्रयास जरूर करें, अचानक से आपकी बात बन सकती है। देवगुरु बृहस्पति की जो शुभ दृष्टि है, शुभ प्रभाव है, वो सिंह राशि वालों को प्रभावित करने वाला है। इससे आगे बढ़ें तो चौथी राशि बनती है कन्या राशि। कन्या राशि वालों का भी अचानक से शादी का रिश्ता पक्का हो सकता है 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच। पांचवी राशि बनती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के विगत काफी समय से यदि विवाह होने में बाधाएं बनी हुई हैं तो इस चार महीने की अवधि में ज्यादा से ज्यादा प्रयास जरूर करें। इससे आगे बढ़ें तो राशि आती है धनु राशि। धनु राशि वालों का विवाह योग बनेगा इस चार महीने की समय अवधि में।
तो जरूर ज्यादा से ज्यादा प्रयास करिएगा 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच। और अंतिम राशि बनती है मकर राशि। मकर राशि वालों के भी विगत काफी समय से यदि विवाह में निरंतर बाधाएं चल रही है तो देवगुरु बृहस्पति जैसे वक्री होंगे आपकी राशि को प्रभावित करेंगे। ऐसे में 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 के बीच ज्यादा से ज्यादा आपको विवाह के लिए वार्ता आगे बढ़ानी है, ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना है। यह समय अवधि आपकी बात बना सकती है। देखिए प्रिय दर्शकों, यह चंद्र राशि के अकॉर्डिंग जैसे मैंने आपको जानकारी दी है, गोचर में बृहस्पति की स्थिति कौन सी राशियों को प्रभावित करके विवाह योग बना रही है। लेकिन एक विशेष बात, जिन राशियों का मैंने नाम नहीं बोला है और उनकी जन्म कुंडली में कोई शादी का रिश्ता पक्का कराने वाली कोई ऐसी विशेष दशा चल रही हो, तो जिन राशियों का मैंने नाम नहीं बोल रहा उनकी भी बात बन सकती है। और जिन राशियों का मैंने यहां नाम बोला है शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए, यदि इन राशि वाले लड़के लड़कियों की कुंडली में इनका विवाह स्थान बहुत ज्यादा पीड़ित हो जाए तो ऐसी स्थिति में उससे संबंधित उपाय करने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, तभी बात बनती है। और विवाह स्थान पीड़ित नहीं है तो जिन 7 राशियों का मैंने नाम बोला है, ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना। इस 4 महीने की समय अवधि में निश्चित रूपेण आपकी शादी का रिश्ता पक्का होने का बहुत बड़ा पावरफुल योग बन रहा है। यह समय अवधि आपकी बात बना सकती है। तो आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा jyotish guru ji YouTube channel.